आ, सर इस मशीन के बारे में बताइए कि जो गन्ना गन्ने को बोने की जो ये मशीन है किस तरह से कार्य करती है?
ऐसा है कि गन्ने की बुआई एक बड़ा श्रम साध्य विषय है, क्योंकि गन्ने में के पहले टुकड़े किए जाते हैं और खेत में नालियाँ बनाई जाती हैं।
जी।
उन नालियों में खाद और गन्ने के टुकड़े और जो दवा, दीमक की दवा डाल के फिर उसको मिट्टी से ढकना होता है और फिर एक हल्का सा पटेला लगाना होता है। ये सारे कार्य को करने के लिए जो काफ़ी श्रम और और कास्ट की जो लागत की भी ज़रूरत होती है, इन सभी चीज़ों के मशीनीकरण के लिए भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान में एक मशीन का विकास किया गया है जिसका नाम है sugar cane cutter planter. Sugar cane cutter planter means एक गन्ना बुआई की मशीन है जिसमें सेट कटिंग का भी काम होता है, गन्ने के टुकड़े काटने का भी काम इसी मशीन में होता है।
जी।
तो इस मशीन के प्रयोग से गन्ना बुआई के जो भी चार पांच ऑपरेशन है, गहरी नाली बनाना, टुकड़े काटना, टुकड़ों खाद और दवा को नाली में डालना, फिर मिट्टी से ढकना, और इसके बाद इस मशीन में एक और चीज़ पीछे ऐड की गई है, वीड्स हैं, वीड्स को मतलब खरपतवार, खरपतवार नियंत्रण के लिए हर्बिसाइड की स्प्रेइंग की जाती है।
खरपतवार।
तो वो काम हमको अलग से करना पड़ता है गन्ना बुआई के बाद, जिसमें कि वो एक भी बहुत पूरे पानी को ढोना, खेत तक ले जाना, काफ़ी श्रम लगता है।
पूरा श्रम लगता है उसमें। जी।
तो इस मशीन में पीछे जो है एक अटैचमेंट दिया गया है और जिसके द्वारा हम वो भी काम इसी मशीन में एक साथ कर लेते हैं।
कौन सा हिस्सा है इस मशीन का जो कटिंग करती है गन्ने की? फिर हम बुआई की बात करते हैं।
जी सबसे पहले गन्ने के टुकड़े काटने के लिए इस मशीन का जो ट्रैक्टर से चलने वाली मशीन है, इस ट्रैक, ट्रैक्टर में हमें थ्री पॉइंट लिंकेज से पहले इस मशीन को जोड़ा जाता है और साथ में जो गन्ने के टुकड़े काटने का जो ब्लेड लगा है पीछे, उस ब्लेड को घुमाने के लिए एक पीटीओ से शाफ्ट आती है जिसको हम प्रॉपेलर शाफ्ट बोलते हैं, उससे इसको कनेक्ट किया जाता है।
जी बताइए, कटिंग कहाँ से होती है? जी। हाँ जी। जी। जी।
तो उससे जोड़ने के लिए इसमें यूनिवर्सल ज्वाइंट क्रॉस एक आता है जिसकी मदद से हम इसको करते हैं।
हम्म।
तो एक ब्लेड है जो कि घूमती रहती है, जो कि गन्ने के टुकड़े को काटती है।
कट करता है। जी।
जी। और उसके बाद जो गहरी नाली बनाने के लिए ये जो एक नाली बनाने का, गहरी नाली बनाने का एक वो है जिसको हम डीप फरोवर बोलते हैं, ये करीब 25 सेंटीमीटर गहरी नाली बनाती है।
कि, कितनी गहरी नाली बनाती है?
वहाँ मेड़ भी बनती है, तो अगर हम मेड़ से नापते हैं तो करीब वो 40 सेंटीमीटर तक दिखाई देता है, लेकिन सरफेस से 25 सेंटीमीटर की गहराई पे
इतना गहरा बनता और जो गन्ना जो टुकड़े जितने बनते हैं उसका कितना वो रहता है?
गन्ने के टुकड़े करीब 35 सेंटीमीटर लंबे टुकड़े बनते हैं, जिसमें औसतन तीन आँख आते हैं जो बड्स बोलते हैं, जो गन्ने के टुकड़ों में बड्स होती हैं वही जर्मिनेट करती है।
जी। हाँ जी। जी।
तो उसके अंकुरण के लिए तीन में से औसतन तीन में से एक या दो जो बड है कल्ले जो उससे वो जर्मिनेट होती है, तो वो जो है इससे आ, मतलब 35 सेंटीमीटर लंबे टुकड़े होते हैं और उसके बाद फिर बाकी ये देखिए फर्टिलाइज़र का बॉक्स है जिससे कि जिसमें खाद डाल दिया जाता है।
जी। हम्म। हम्म। इन दो बॉक्सेस में।
हाँ, इन दो बॉक्सेज में, चूंकि ये मशीन दो नालियों में गन्ने की बुआई करती है, दो नालियों के लिए दो फरो ओपनर लगे हुए हैं और उन्हीं दोनों नालियों में खाद भी डालनी है।
जी जी जी।
दोनों नालियों में पीछे दवा का टंकी है जिससे कि हम दीमक वाली, और पीछे जो एक और है वो हर्बिसाइड स्प्रेइंग जो कि जी वो दवाई पड़ती रहेगी दीमक वाली।
ये दवा की टंकी है। अच्छा। तो जैसे खड्डा बनता रहेगा उतने में इसमें दवाई भी डलती रहेगी। जी। तो कितनी दवाई किस हिसाब से डालते हैं, क्या रेशो रहता है इसका?
ये ये करीब पाँच लीटर जो क्लोरोपाइरोफास अगर ट्वेंटी परसेंट ए आई से होता है तो मतलब ए वन लीटर पर हेक्टेयर के हिसाब से उसको 600 लीटर पानी में घोल करके उसको स्प्रे किया जाता है।
हम्म।
स्प्रे करते हैं क्या, ड्रेंचिंग करते हैं।
जी।
स्प्रेइंग तो हम हर्बिसाइड वाला करते हैं जो कि खरपतवार को नष्ट करने वाला, लेकिन जो दीमक की दवा है उसमें हमको ड्रेंचिंग करनी रहती है।
हम्म। हम्म।
मतलब ये है कि जैसे हजारे से पानी डाला जाता है काफ़ी पानी के साथ, ताकि मिट्टी में खूब बढ़िया से दवा मिल जाए, और उसके बाद हम उसको मिट्टी से ढक देते हैं जिससे कि उसकी पूरी जो दवा का असर है वो काफ़ी।
जी।
इस मशीन के प्रयोग का एक फ़ायदा वो भी है क्योंकि ये साथ ही साथ नाली भी बन रही है, गन्ने के टुकड़े भी कट रहे हैं, खाद भी डल रही है, दवा भी डल रही है, तुरंत ही मिट्टी से ढक दिया जा रहा है।
खाद भी डल रही है, मिट्टी भी डल रही है।
अगर हम इसको जब ट्रेडिशनली करते हैं, जैसे कि किसान कैसे करते हैं, किसान सबसे पहले एक रिजल लेता है, ना, खेत में नाली बना लेते हैं, नाली के बाद अलग से टुकड़े काटे जाते हैं, उनको अलग से डाला जाता है, दवा डाला जाता है, फिर बाद में मिट्टी ढका जाता है।
हम्म। हाँ जी।
तो इस प्रक्रिया में काफ़ी नमी का जो ह्रास हो जाता है।
हम्म।
तो ऐसे समय जब गन्ने की बुआई होती है तो नमी बहुत तेज़ी से उड़ती है, क्योंकि फरवरी मार्च में बुआई होती है।
हम्म।
तो ऐसे समय में इस मशीन के प्रयोग का एक फ़ायदा ये भी है कि जो भी नमी बीज की है और जो भी नमी ज़मीन की है, सॉइल की है, वो दोनों भी इसमें संरक्षित रहती है।
रहती है मशीन।
एक हेक्टेयर में ये पाँच घंटे में ये मशीन एक हेक्टेयर गन्ने की बुआई कर देती है। तो इसका और इसमें करीब चार आदमी लगेंगे।
चार
दो आदमी देखिए यहाँ सीट बनी हुई है, दो आदमी केवल इस मशीन पे बैठेंगे जो खड़े गन्ने को मशीन में डालते जाएंगे और, और बाकी सब काम ऑटोमेटिक होगा।
आगे कटिंग के लिए। अच्छा।
केवल दो आदमी की ज़रूरत होती जो मशीन में खड़े गन्ने को डालेंगे, जो कि गन्ने के टुकड़े बनाएगी, और बाकी सब काम मशीन करती जाएगी।
कट कर।
और दो आदमी हम ग्राउंड पे रखते हैं ताकि जब ये बीज खत्म हो जाए तो इन आदमियों को उतर के फिर बीज न भरना पड़े, तो उसके लिए दो आदमी हम अलग से रखते हैं।
हम्म।
जो बीज ख़त्म हो जाता है तो बीज डाल देते हैं, अगर खाद ख़त्म हो गई तो खाद डाल देते हैं। कुल मिला के चार आदमी अगर की हमें आवश्यकता पड़ती है, उनकी मदद से इस मशीन को चलाया जाता है। पचास आदमी जो काम को आठ घंटे में करते हैं, मतलब अगर हम पचास गुणे आठ कर दें तो चार सौ मैन आवर हुआ।
हम्म। जी।
उस काम को चार आदमी पाँच घंटे में करते हैं तो बीस मैन आवर हुआ। तो चार सौ मैन आवर का काम बीस मैन आवर, मतलब इतना लेबर सेविंग इसमें है।
के लिए मशीन कर लेते हैं। जी जी।
जी
अगर बात करें इसकी कीमत की तो कितनी कीमत है इस मशीन की और कुछ अनुदान वगैरह भी सरकार की तरफ से है इस मशीन में?
हाँ, इसमें ये मशीन जो है ये इस संस्थान से विकसित करने के बाद इसको आ, आ, हमारे जो देश में कई जो कृषि यंत्र निर्माता हैं, चूँकि किसान तक इस मशीन को पहुँचाने के लिए हमें फिर कृषि यंत्र निर्माताओं से आ, वो आ, एक मेमोरेंडम साइन करना पड़ता है, जिसके ज़रिए इसका हम कमर्शलाइजेशन करते हैं। तो अभी इंस्टीट्यूट ने करीब 11 कृषि यंत्र निर्माताओं से इस बात पे एम ओ साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट।
बातचीत की।
और ये मशीन करीब डेढ़ लाख रुपए में, डेढ़ लाख से दो लाख रुपए में करीब ये कृषि यंत्र निर्माताओं के यहाँ मशीन उपलब्ध, दो नाली वाला तो डेढ़ लाख रुपए में मशीन मिल जाती है।
अच्छा।
और अनुदान जो है वो एक आर के वाई जो हमारी राष्ट्रीय कृषि योजना है उसके तहत फार्म मशीनरी बैंक की स्थापना पे जो अनुदान है वो गन्ना के बुआई यंत्र हैं उनके ऊपर भी है। तो 50% या चालीस हज़ार रुपये, हाँ, इतना जो है अनुदान इस पे है।
ओके।